नमस्कार साथियों, यदि आप भी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत अच्छी अपडेट है। जी हाँ साथियों, अच्छी खासी वैकेंसी की जो Notification है वो रिलीज हो चुकी है। पूरी जानकारी, पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि आपको कैसे अप्लाई करना है और कहां से ये वैकेंसी निकली है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, एज लिमिट क्या है, कौन-कौन से अभ्यर्थी इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। और बस सबसे महत्वपूर्ण बात, आ, यदि आपने टेट, ctet या क्वालिफाई किया हुआ है किसी अन्य राज्य से तो क्या आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, पूरी जानकारी आपको विस्तार से देंगे इस वीडियो में। सबसे पहले यदि हम बात करें तो आप देख सकते हैं साथियों, अनारक्षित वर्ग है ये, ये आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और कुल ये वैकेंसी दी हुई है। जी हाँ साथियों, देख सकते हैं आप, ये जो वैकेंसी निकली है ये बिहार से निकली है। एक बार मैं आपको क्लियरली बता दूं, देख सकते हैं ये bpsc के थ्रू ये वैकेंसी निकली है, यानी कि बिहार लोक सेवा आयोग से ये वैकेंसी निकली है, जिसमें लिखा हुआ है विज्ञापन संख्या उनतीस स्लैश दो हज़ार चौबीस के तहत शिक्षा विभाग बिहार पटना के अंतर्गत सिमुलतला आवासीय विद्यालय जमुई में माध्यमिक शिक्षा के कुल इकतालीस एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक के कुल इक्कीस पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य भारतीय उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु विस्तृत दिशा निर्देश एवं पूरी जानकारी बिहार लोक सेवा आयोग इसकी वेबसाइट है जो कि W W W dot B P S C dot B I H dot nic dot in पर दी गई है। कैंडिडेट्स यहाँ से इस वीडियो से इस वेबसाइट पर जाकर के जब विजिट करेंगे तो वहाँ से पूरी जानकारी वो प्राप्त कर सकते हैं एवं अपने आवेदन को भरने में जो भी अगर उन्हें समस्या आती है तो वो यहाँ से जा कर के अपनी समस्या को सॉर्ट आउट कर सकते हैं। इस Notification को ध्यानपूर्वक पढ़ने के बाद में आप आवेदन कर सकते हैं। बहुत अच्छी बात है कि उच्च माध्यमिक शिक्षकों के इन पदों के लिए वैकेंसी शुरू हो शुरू नहीं हुई है बल्कि शुरू होने वाली है। यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बहुत ही ये बड़ी खुशखबरी है।
इन भर्तियों की यदि शुल्क की बात करें, फीस की बात करें तो साथियों देख सकते हैं आप, अभ्यर्थियों को उक्त पद के लिए बायोमेट्रिक फीस के रूप में दो सौ रुपये अलग अलग आरक्षण कोटिवार निम्न शुल्क जमा किया जाना है, जो कि इसमें इस प्रकार दिया हुआ है। बता दें आपको साथियों, देख सकते हैं सामान्य अभ्यर्थियों के लिए छः सौ रुपये फीस है। केवल बिहार राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए डेढ़ सौ रुपये फीस रखी है। बिहार राज्य की स्थायी निवासी सभी आरक्षित अनारक्षित वर्ग महिला उम्मीदवारों के लिए डेढ़ सौ रुपये रखी गई है।
अगर बात करें दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए 40 प्रतिशत या उससे अधिक के लिए डेढ़ सौ रुपये है। अन्य सभी उम्मीदवारों के लिए छः सौ रुपये फीस रखी गई है। ऑनलाइन भुगतान आपको बैंक चार्ज के रूप में भी लिया जाएगा। आप देख सकते हैं इसके बाद में इसकी ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि 25 अप्रैल 2024 से शुरू होगी ये वैकेंसी और 16 मई 2024 इसकी अंतिम तिथि है। जी हाँ साथियों, देख लीजिए आप और बाकी की पूरी जानकारी भी जानते हैं।
जी हाँ साथियों, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है रिक्तियों की संख्या औपबंधिक है, जो कि घट भी सकती है और बढ़ भी सकती है। ये bpsc के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इन वैकेंसीज को कितना बढ़ाता है और कितना वो घटा देता है। वेतनमान लेवल 9 के तहत आपको मिलेगा। आप देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षक के लिए जो अर्हता दी हुई है वो ये दी हुई है, जो मैं आपको क्लियरली इसमें बता देता हूँ। भारत का नागरिक होना चाहिए, केंद्र अथवा बिहार सरकार द्वारा आयोजित करवाई गई शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होना चाहिए। यानी कि यदि आपने बिहार का S TET, B TET qualify किया हुआ है, यदि आपने या फिर आपने टेट या फिर ctet क्वालिफाई किया हुआ है, यानी कि ctet और बी टेट को लेकर ही इसमें कहा गया है, या तो आप ctet क्वालिफाई होने चाहिए तभी आप आवेदन कर सकेंगे। और देख सकते हैं किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से न्यूनतम अंक यानी कि कम से कम 55% अंकों के साथ में आपने स्नातक डिग्री पास की होनी चाहिए, यानी कि ग्रेजुएट होने चाहिए आप। साथ में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं दिव्यांग, यानी कि साथियों एससी, एसटी और ओबीसी और यहाँ तक कि अत्यंत पिछड़ा वर्ग और इसमें दिव्यांग यानी कि डिसेबिलिटी वाले अभ्यर्थियों के लिए 5% अंकों की इसमें छूट दी जाएगी। अब बात करें आगे की तो इसमें देख सकते हैं नंबर 4 पर है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम लागू होने के पूर्व पहले मान्यता प्राप्त शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान से बीएड या फिर अधिनियम लागू होने के बाद राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान से बीएड की डिग्री आपने क्वालिफाई की होनी चाहिए। यानी कि या तो आपके पास में 2 साल की बीएड होनी चाहिए, अगर 2 साल की बीएड नहीं है तो आपके पास में 4 साल की जो इंटीग्रेटेड कोर्स है, एकीकृत बीएड कोर्स है, वो आपके पास में अवेलेबल होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। यानी कि कंपलसरी है कि प्रशिक्षण से आपने बीएड किया होना चाहिए, भले ही वो 2 साल का हो या 4 साल का, लेकिन कंपलसरी यही है कि यदि आपके पास में बीएड क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप आवेदन नहीं कर सकते। क्योंकि साथियों यदि ये ग्रेजुएट लेवल पर ये वैकेंसी है तो ऑफकोर्स जाहिर सी बात है कि ये टीजीटी लेवल पर होगी, जो कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर है, और उसके बाद में इसमें पीजीटी लेवल भी शामिल हो सकता है। और साथ में साथियों इसमें और भी कई विभागों की वैकेंसी भी जारी हो सकती है, क्योंकि ये तो bpsc के ऊपर डिपेंड करता है।
यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छा सुनहरा अवसर है, यानी कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के पास। अब देख सकते हैं, हम पांचों पैराग्राफ भी देख लेते हैं एक बार। इसमें लिखा हुआ है, स्नातक प्रतिष्ठा यानी कि समकक्ष योग्यताधारी अभ्यर्थियों को संबंधित विषय में नियुक्ति के लिए अधिभार दिया जाएगा। जी हाँ साथियों, अधिभार यानी कि आपको योग्यता के अधिकार आधार पर आपको चयन किया जाएगा और आपको वेतन दिया जाएगा। विद्यालय में स्थायी पद पर सृजन हेतु निर्गत संकल्प संख्या एक तेरह सौ पचपन की, जो कि कंडिका दो पॉइंट दो और ये दिया हुआ है, यानी कि साथियों ये स्थायी पद है, परमानेंट टीचर्स पोस्ट है ये। विषय में स्नातक समेत आलिम व शास्त्रीय विषय को उसके समकक्ष योग्यता के अंतर्गत माना जाएगा। और इसमें लिखा हुआ है, मान्यता प्राप्त प्लस टू विद्यालय में तीन वर्षों का स्नातक शिक्षक के रूप में शैक्षणिक अनुभव भी आपके पास में होना चाहिए। बिहार राज्य के साथ में अन्य राज्य एवं केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त प्लस टू विद्यालय को सम्मिलित किया जाता है। शैक्षणिक अनुभव के संबंध में अभ्यावेदक यदि सरकारी विद्यालय में कार्य किए हों, ऐसी स्थिति में जिला कार्यक्रम पद अधिकारी द्वारा निर्गत शैक्षणिक अनुभव प्रमाण पत्र को स्वीकार किया जाएगा। गैर सरकारी विद्यालय के कर्मी होने की स्थिति में संबंधित विद्यालय के प्रारूप व अध्यापक प्रिंसिपल द्वारा निर्गत शैक्षणिक अनुभव प्रमाण पत्र को स्वीकार किया जाएगा। जी हाँ साथियों, बहुत ही अच्छी और बड़ी ये अपडेट है। अब वैकेंसी की यदि हम बात करें तो देख सकते हैं इसमें आप जो उच्च माध्यमिक शिक्षक के जो 21 पद है वो इस प्रकार है, देख लीजिए आप। इसमें जनरल के लिए छः पोस्ट है और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दो पोस्ट है, अनुसूचित जाति एससी के लिए चार पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए एक पोस्ट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए पाँच है और पिछड़ा वर्ग के लिए तीन पोस्ट है। कुल मिलाकर के 21 पोस्ट इसमें दी हुई है। और जो कि आप देख सकते हैं 35 परसेंट क्षैतिज आरक्षण के फलस्वरूप महिलाओं के लिए अनुमान्य पदों की कुल संख्या जो कि छः दी हुई है। जी हाँ साथियों, साथ में देख सकते हैं ये जो कि डिजेबिलिटीज़ कैंडिडेट्स के लिए है वो ये वाली वैकेंसी दी हुई है। और इसमें भी आप देख सकते हैं ये इसमें भी अर्हता दी हुई है, इसमें सेम दी हुई है, बस इसमें फ़र्क इतना है क्योंकि वो ग्रेजुएट लेवल पर थी और ये साथियों देख सकते हैं ये पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर है। पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए जिसमें 50 प्रतिशत आपके पास में अंक होने चाहिए और जो कर टर्म्स एंड कंडीशंस उसकी थी सेम सभी इसी की है, लेकिन इसमें आपके पास में साथियों टेट सी टेट इसमें नहीं होगा क्योंकि साथियों पीजीटी लेवल पर ये वैकेंसी होने वाली है और इसमें सिर्फ आपकी योग्यता के आधार पर आपका इसमें चयन किया जाएगा। उम्र सीमा की यदि बात करें तो हम इसमें 1 जनवरी 2024 को न्यूनतम यानी कि कम से कम 25 वर्ष की आयु आपकी होनी चाहिए तभी आप आवेदन कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं अधिकतम और कम से कम आयु मैं बता चुका हूँ, सामान्य कोटि के लिए 40 वर्ष है, पिछड़ा वर्ग के लिए भी 43 वर्ष है, अनुसूचित जनजाति और एस टी एस सी के लिए चालीस पैंतालीस वर्ष है और अनारक्षित महिलाओं के लिए 43 वर्ष इसमें आयु काउंट की गई है। तो अच्छा और बहुत सुनहरा अवसर है साथियों। इसमें चयन प्रक्रिया की यदि हम बात करें तो देख लीजिए आप, कुल प्रश्नों की संख्या 120 होगी और दो घंटे की आपकी अवधि होगी। प्रारंभिक परीक्षा, लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के आधार पर की जाएगी। यानी कि चयन प्रक्रिया आपका जो होगा वो तीन प्रोसेस में होगा। एक तो आपका प्रारंभिक परीक्षा यानी कि शुरू किया शुरू के एग्जाम में, और उसके बाद में लिखित परीक्षा यानी कि ऑब्जेक्टिव कह सकते हो आप, ऑब्जेक्टिव नहीं सब्जेक्टिव एग्जाम, और उसके बाद में आपका इंटरव्यू का बेस होगा, इंटरव्यू के बेसिस पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। देख सकते हैं यह आपके सब्जेक्ट्स में दिए हुए हैं, मुख्य परीक्षा के लिए भी है और प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी है। तो कुल मिलाकर के बहुत अच्छी वैकेंसी अपॉर्चुनिटी है यदि आप टीचर भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो। जी हाँ साथियों, और पूरी जानकारी आप इसे Notification को डाउनलोड करके नहीं ज़रूर पढ़िएगा। बिहार की जो कि bpsc की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर ये आपको मिल जाएगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, बेल आइकन भी ऑन कर लीजिए ताकि इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। हम मिलते हैं आपसे एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, जय भारत।